इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Rosukem 20 tablet स्टैटिन नामक दवाओं के समूह से संबंधित है। इसका इस्तेमाल कोलेस्ट्रॉल को घटाने और हृदय रोग के जोखिम को कम करने के लिए किया जाता है। कोलेस्ट्रॉल एक वसा पदार्थ है जो आपकी रक्त वाहिकाओं में बनता है और इससे संकुचन होता है, जिससे हार्ट अटैक या स्ट्रोक हो सकता है। Rosukem 20 टैबलेट व्यापक रूप से निर्धारित की जाने वाली दवा है और इसे लंबे समय तक इस्तेमाल के लिए सुरक्षित माना जाता है। इसे भोजन के साथ या खाली पेट लिया जा सकता है। आप दिन के किसी भी समय इसे ले सकते हैं, लेकिन प्रत्येक दिन इसे एक ही समय पर लेने की कोशिश करें। उच्च कोलेस्ट्रॉल वाले अधिकांश लोग बीमार महसूस नहीं करते हैं, लेकिन दवा को रोकने से आपके कोलेस्ट्रॉल का स्तर बढ़ सकता है, जिससे आपकी स्थिति खराब हो सकती है और हृदय रोग और स्ट्रोक का खतरा बढ़ सकता है। आपके कोलेस्ट्रॉल के स्तर की नियमित रूप से जांच होना आवश्यक है। यह दवा इलाज का केवल एक हिस्सा है जिसमें स्वस्थ आहार, नियमित व्यायाम, धूम्रपान की समाप्ति, शराब का सेवन और वजन कम करना भी शामिल होना चाहिए। इस दवा को लेते समय आप सामान्य तरीके से खाना खा सकते हैं, लेकिन अधिक वसा वाला खाना खाने से बचें। इस दवा के सामान्य साइड इफ़ेक्ट में मांसपेशियों में दर्द, कमजोरी, मितली, सिरदर्द और पेट में दर्द शामिल हैं। ये आमतौर पर हल्के होते हैं और थोड़े समय के बाद गायब हो जाते हैं। अगर वे बने रहते हैं या आपको अपनी आंखों में पीलापन दिखाई देता है या बार बार मांसपेशियों में दर्द होता है तो डॉक्टर से परामर्श करें। लिवर की बीमारी जैसी स्थितियों में इस दवा का इस्तेमाल नहीं किया जाना चाहिए। इसके अलावा गर्भवती महिलाओं और स्तनपान कराने वाली माताओं को यह दवा नहीं लेनी चाहिए, क्योंकि यह विकासशील शिशु को नुकसान पहुंचा सकती है। डायबिटीज के मरीजों को इस दवा को लेते समय अपने ब्लड शुगर लेवल पर नज़र रखनी चाहिए, क्योंकि इससे ब्लड शुगर लेवल बढ़ सकता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।